नमस्कार दोस्तों, मैं GSV Yadav Chakrabarty mathematics में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आइए आज हम लोग करेंगे कुछ बेसिक कैलकुलेशन। तो आइए शुरू करते हैं। दो अंकों की संख्या का Square करना यानी वर्ग करना। तो दोस्तों आइए हम इसको करते हैं। जैसे मैंने लिया दोस्तों, जैसे मैंने लिया सत्ताईस, सत्ताईस का अगर मैं वर्ग कर दूं, सत्ताईस का अगर मैं वर्ग कर दूं तो दोस्तों इसको क्या करना पड़ेगा, ध्यान से देखिएगा। पहला बार में पहला डिजिट के Square करेंगे तो सात के Square करेंगे उनचास के नौ हासिल कितना हो जाएगा चार। अब क्या करना है दोस्तों, ये जो है अड़ोसी पड़ोसी से गुना करा दीजिए, यानी जो डिजिट है ये वाला डिजिट अड़ोसी पड़ोसी से गुना करा दीजिए, ठीक है। तो अड़ोसी पड़ोसी से गुना कराएंगे तो दो सात चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस चार जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस के दो हासिल कितना हो जाएगा तीन, ठीक है दोस्तों। और जैसे ही इधर दो डिजिट होगा, देखिए एक दो, दो डिजिट होगा तो यहाँ पर इसको क्या कर देंगे, क्रॉस कर देंगे। और लास्ट में बचे दो और दो का वर्ग कर देंगे कितना होगा चार, और तीन जोड़ देंगे कितना हो जाएगा सात। तो फाइनली दोस्तों ये आपका हो जाएगा सात सौ उनतीस। दोस्तों जैसे मान लीजिए कि और हम लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमको बत्तीस का वर्ग करना है, बत्तीस का वर्ग करना है, तो अगर बत्तीस का मैं वर्ग कर दूँ दोस्तों तो पहला बार में पहला डिजिट का वर्ग कर, हो जाएगा, पहला बार में पहला डिजिट का वर्ग करेंगे तो दो का Square हो जाएगा चार, ठीक है। अब क्या करना है दोस्तों, ये अड़ोसी पड़ोसी दोनों में गुना करा दीजिए तो तीन दूना छः दूना बारह के दो हासिल कितना हो जाएगा एक होगा। अब जैसे इधर दो डिजिट होगा दोस्तों, यहाँ पर कोई भी डिजिट रहेगा इकाई के स्थान पर उसको हम क्रॉस कर देंगे, बचा मेरा तीन और तीन का वर्ग कर देंगे तो नौ और एक कितना हो जाएगा दस, नौ और एक कितना हो जाएगा दोस्तों दस हो जाएगा। तो फाइनली ये कितना आ गया दस सौ चौबीस। चलिए और करते हैं दोस्तों, जैसे मान लीजिए कि हमको अंठानवे का करना है, ठीक है, तो अंठानवे का करना है तो आठ के Square करेंगे चौंसठ के चार हासिल कितना होगा छः, यहाँ तक ठीक है। फिर क्या करना है दोस्तों, इसको अड़ोसी पड़ोसी से क्या करा देना है, झगड़ा करा दीजिए दोस्तों। क्या करा दीजिए, झगड़ा करा दीजिए। झगड़ा का मतलब होता है दोस्तों गुना। तो नौ आठ है बहत्तर, बहत्तर दूना कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में छः जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दोस्तों डेढ़ सौ, हासिल कितना हो जाएगा पंद्रह, डेढ़ सौ का जीरो हासिल पंद्रह। और दोस्तों ये जैसे दो डिजिट होगा इसको हम क्रॉस कर दीजिए, नौ का Square करेंगे इक्यासी और पाँच छियासी, दस कितना हो जाएगा छियानवे, यानी छियानवे जीरो चार, ये आपका हो जाएगा दोस्तों आंसर। तो चलिए दोस्तों और एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमको छप्पन का ही वर्ग करना है, छप्पन का ही वर्ग करना है, तो छः छः का छत्तीस के छः हासिल तीन, ठीक है, छः पाँच तीस, तीस दूना साठ और साठ तीन तिरसठ के तीन हासिल कितना हो गया छः, ठीक है दोस्तों। जैसे ही इधर दो डिजिट होगा इकाई के स्थान पर कोई भी डिजिट रहेगा उसको हम क्रॉस कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब क्या करना है, पाँच का Square करेंगे पच्चीस, छः जोड़ देंगे कितना होगा इकतीस। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। तो आगे हम लोग बढ़ेंगे, आगे तीन अंकों का संख्या का वर्ग करना सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों आइए शुरू करते हैं।
तो आइए दोस्तों क्वेश्चन लिखते हैं। जैसे मैंने लिया दो तीन चार, अब अब जो है इसको वर्ग करना है। ठीक है दोस्तों, ये तीन अंकों का संख्या हम लोग सीख रहे हैं। अब तो सबसे पहले क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले हमको ये करना है, जैसे कि मैंने इससे पहले जो मैंने दो अंकों को किया था तो दो स्टेप तक तो उसी तरह जा, जाएगा जैसे कि मैंने पहले किया है। तो आइए उस तरह से करते हैं। जैसे चार का स्क्वायर करेंगे सोलह के छः हासिल कितना होगा दोस्तों, एक होगा। ठीक है, फिर क्या करेंगे, यहाँ पर अड़ोसी पड़ोसी से झगड़ा करा दीजिए दोस्तों, तो तीन चौका बारह दूना चौबीस एक पच्चीस के पाँच हासिल दो, यहाँ तक ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, मीडिएटर का स्क्वायर करना है। मीडिएटर का बोले तो दोस्तों इन दोनों के जो बीच में होता है उसी को हम मीडिएटर बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मीडिएटर का स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर कर देंगे कितना होगा नौ, और हासिल कितना था दो, तो नौ दो ग्यारह हो जाएगा दोस्तों। यहीं पर जोड़ दीजिए ताकि आप हासिल भूल ना जाए, ग्यारह हो गया। ठीक है, अब मीडिएटर का काम जब दोस्तों खत्म हो जाएगा तो ये ऊपर ऊपर क्या करा देंगे, गुना करा देंगे। ऊपर ऊपर गुना मतलब दो चौका आठ दूना सोलह ग्यारह सत्ताईस के सात हासिल कितना हो गया दोस्तों दो। और दोस्तों जैसे मैंने पहले बताया था कि जब दो अंक होता था इधर काट देते थे, लेकिन इधर तो तीन अंक, तीन अंकों का हम लोग सीख रहे हैं तो तीन अंक हो जाएगा तो यहाँ पर क्या करेंगे, काटेंगे। तो काट देंगे जब दोस्तों यहाँ पर तीन अंक होगा, यहाँ पर जैसे मैंने काट दिया इसको, ठीक है। अब बच गया कितना, दो डिजिट, और दो डिजिट वाला मैं आपको दोस्तों पता था कि हम अड़ोसी पड़ोसी से झगड़ा कराते थे, तो इसको झगड़ा करा दीजिए, तीन दूना छः दूना बारह दो चौदह के चार, हासिल कितना हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, जैसे ही यहाँ पर चार लिखे तो इसको फिर क्रॉस कर दीजिए, दो का स्क्वायर करेंगे चार और एक कितना हो जाएगा पाँच। तो दोस्तों ये आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा होगा, चलिए एक दो बार और करेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो आइए दोस्तों देखा जाए, एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैंने लिया तीन चार पाँच, जैसे तीन चार पाँच को हम लोग करते हैं, देखिए तीन चार पाँच, आइए इसको सीखा जाए। तो सबसे पहले दोस्तों दो स्टेप तक तो आप लोग सीख चुके हैं, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस के पाँच, हासिल कितना होगा दो। पहले हासिल लिख लेना है दोस्तों, ठीक है, ताकि आप हासिल भूल ना जाए, इसलिए हासिल को पहले लिख लेना है। अब क्या करना है दोस्तों, पाँच चौका का बीस, बीस दूना चालीस, और दो जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा बयालीस के दो, हासिल कितना हो गया चार। दो स्टेप तो आप आसानी से कर लेते होंगे, तीसरा का स्टेप में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा होगा, और इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, बस ये देखना है कि जो मीडिएटर है ना उसी का वर्क कर देना है। तो मीडिएटर का वर्क करेंगे, चार है, चार का वर्क करेंगे कितना होगा सोलह, और हासिल कितना था चार, तो पहले ही जोड़ दीजिए, सोलह चार कितना हो गया बीस। अब क्या करें, मीडिएटर का जब दोस्तों काम हो जाएगा तो ये ऊपर ऊपर भागिए, ऊपर ऊपर भागिए, तो पाँच तीन पंद्रह दूना तीस, बीस जोड़ देंगे कितना हो गया पचास के शून्य, हासिल कितना पाँच। ठीक है दोस्तों, अब समझना है दोस्तों यहाँ पर जैसे ही इधर तीन डिजिट होगा तो यहाँ पर जो डिजिट रहेगा उसको हम क्रॉस कर देंगे, इसे क्रॉस कर दिए। अब बच गया मेरा कितना, अब बच गया मेरा दो डिजिट, क्योंकि मैंने पाँच को जब क्रॉस किया तो दो डिजिट यहाँ पर बचा। तो अब क्या करेंगे, ये अड़ोसी पड़ोसी से झगड़ा करा दीजिए, दो डिजिट जब बचा तो इसको झगड़ा करा देना है। तीन चौका बारह दूना चौबीस, पाँच उनतीस के नौ, हासिल कितना हो जाएगा दोस्तों दो। ठीक है, अब क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर लिखेंगे इसको हम क्रॉस कर देंगे। ठीक है, तो अब ये बच गया तीन, और तीन का वर्ग कर देंगे तो नौ, और नौ दो कितना हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह। तो ये ग्यारह नौ जीरो दो पाँच, ये आपका दोस्तों क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों एक और एग्जाम्पल लेते हैं, आप समझिए। जैसे मैंने लिया चार सौ बत्तीस, यहाँ पर मैंने लिया चार सौ बत्तीस का ही हमको करना है। सबसे पहले क्या करना है, दो का स्क्वायर करिए चार होगा, फिर तीन दूना छः दूना बारह का दो हासिल एक होगा। अब दे, देखिए दोस्तों हासिल यहाँ पर एक ले लीजिए। अब मीडिएटर के स्क्वायर करके हासिल जोड़ दीजिए, तो मीडिएटर तीन है, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और एक दस के शून्य, नौ एक दस हो जाएगा, मैंने ले लिया दस, ठीक है। अब जो क्या करना, ऊपर ऊपर क्या करना है, आप भागना है, ऊपर ऊपर भागिए तो चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह दस कितना हो जाएगा दोस्तों, छब्बीस के छः हासिल कितना हो गया दो। और जैसे ही इधर तीन डिजिट हुआ, इकाई के स्थान पर कोई भी डिजिट रहेगा दोस्तों, यहाँ पर क्रॉस कर दीजिए इस, इस तरह से, यानी कि वो कट गया। अब बच गया आपका कौन, दो डिजिट, चार तीन, तो चार तीन बारह, यानी इसमें क्या करा देना है आपको, गुना करा देना। मेरे कहने का मतलब दोस्तों, मेरे कहने का मतलब दोस्तों इसमें चार में तीन से गुना करा दीजिए, तो चार तीन बारह दूना चौबीस, चार तीन बारह दूना चौबीस और दो हासिल जोड़ दीजिएगा तो छब्बीस के छः हासिल दो, ठीक है, हासिल दो। अब यहाँ पर मैंने लिखा, इसको मैंने क्रॉस किया तो चार के स्क्वायर करेंगे सोलह और दो कितना हो जाएगा अठारह। दोस्तों ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अभी भी समझ में नहीं आया हो दोस्तों तो आइए एक और एग्जाम्पल के माध्यम से सीखते हैं, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। जैसे दोस्तों मान लीजिए कि मैंने दो सौ बाईस ही लिया और दो सौ बाईस को मेरे को करना है, तो दो का स्क्वायर करेंगे क्या होगा, चार, ठीक है। फिर क्या करना है, दो दूना चार दूना आठ, चलिए मैंने लिखा। फिर क्या करना है दोस्तों, मीडिएटर का स्क्वायर कर दीजिए, हासिल तो है नहीं कि हासिल जोड़ेंगे, तो मीडिएटर मेरा दो है, दो का स्क्वायर कर देंगे कितना होगा, चार। मीडिएटर मतलब दोस्तों जो आप जानते हैं जो बीच में होता है, ठीक है, जो उभयनिष्ठ होता है, जो दोनों में दोनों तरफ से होता है, उसको मीडिएटर बोलते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों हो जाएगा दो के स्क्वायर करेंगे चार और दो दूना चार दूना आठ, चार बारह के दो हासिल कितना हो जाएगा एक, ठीक है। और जैसे ही तीन डिजिट होगा इसको क्रॉस कर दीजिए, कुछ नहीं करना है। फिर क्या करना है, दो डिजिट जैसे ही बचा तो आपस में झगड़ा करा दीजिए दोनों को, दो डिजिट बचा तो दोनों को आपस में झगड़ा करिए, दो दूना चार दूना आठ, आठ एक नौ। और दोस्तों लास्ट में क्या बचा, इसको जब मैंने यहाँ पर लिखा था इसको मैं काट देंगे, दो का स्क्वायर करेंगे कितना होगा चार। तो फाइनली दोस्तों ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अब हम आगे सीखते हैं चार अंकों का वर्ग करना। ये दोस्तों हम लोग चार अंकों की संख्या का वर्ग करना सीखते हैं। आइए, जैसे यहाँ पर दो तीन दो चार है उसका वर्ग करेंगे तो सबसे पहले चार के स्क्वायर करिए, सोलह के छः हासिल कितना होगा एक, चलिए ठीक है। फिर क्या करना है, इस, इसको गुना करा दीजिए आपस में, चार दूना आठ दूना सोलह एक सत्रह के साथ हासिल कितना होगा एक, चलिए ठीक है। अब तीसरा डिजिट के लिए आपको क्या करना होता था दोस्तों, तीसरा डिजिट के लिए आपको मीडिएटर का स्क्वायर करके हासिल जोड़ना होता था। मीडिएटर यहाँ पर कितना है दो, दो कवर करेंगे चार, हासिल कितना था एक, जोड़ दीजिए पाँच। अब जैसे ही मीडिएटर का काम खत्म हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, तो ये आगे आपको ऊपर ऊपर भाग जाना है, ऊपर ऊपर भाग के गुना कराना है। तीन चौका बारह, और चार दूना आठ, सॉरी तीन चौ का बारह, बारह दूना चौबीस, तीन चौ का बारह, बारह दूना चौबीस, पाँच जोड़ देंगे उनतीस के नौ, हासिल कितना हो गया दो। तीन डिजिट तो हो गया दोस्तों, लेकिन हम लोग जो है चार अंकों की संख्या का वर्ग करना सीख रहे हैं, तो हमको चार डिजिट लाने के लिए क्या करना होगा। चार डिजिट लाने के लिए दोस्तों नज़दीक का गुना नज़दीक से और दूर के गुना दूर से, तो तीन दूना छः, चार दूना आठ, छः चौदह जोड़ देना है, तीन दूना छः, चार दूना आठ, आठ छः चौदह। अब पावर जो है उसको गुना करा दीजिए, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, दो तीस के शून्य हासिल कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा। अब जैसे चार डिजिट हुआ तो इसको क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। अब बच गया आपका तीन डिजिट, और तीन डिजिट में दोस्तों आपको पता था कि मीडिएटर का स्क्वायर पर प्लस हासिल होता था। जब तीन डिजिट बचा तो दोस्तों आप तीन डिजिट में क्या सीखे थे, मीडिएटर का स्क्वायर प्लस हासिल तीन के स्क्वायर करेंगे नौ, तीन जोड़ दीजिएगा यहाँ पर कितना हो जाएगा बारह, फिर ऊपर ऊपर भाग जाइए, दो दूना चार, चार दूना आठ, बारह आठ कितना हो जाएगा बीस के शून्य हासिल दो। जैसे इधर लिखेंगे और इधर काटेंगे, फिर आपका बच गया दो डिजिट, तो दो डिजिट बचेगा तो दोनों में लड़ाई करा दीजिए, दो तीन छः दूना बारह, दो चौदह के चार हासिल एक, इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, दो के स्क्वायर करेंगे चार और एक पाँच। फाइनली दोस्तों ये आपका इतना आंसर हो गया। चलिए दोस्तों एक और एग्जांपल करते हैं ताकि आपको क्लियर से क्लियर समझ में आ जाए। जैसे हमको तेईस बयालीस का करना है, तेईस बयालीस का करना है, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, बिल्कुल समझ में आएगा, थोड़ा सा ध्यान देना है। दो का स्क्वायर करेंगे चार, मैंने लिखा, फिर क्या करना है, चार दूना आठ दूना सोलह का छः हासिल कितना हो गया एक, मैंने लिखा यहाँ पर हासिल एक। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए मीडिएटर का स्क्वायर, मीडिएटर क्योंकि तीसरा का डिजिट मेरे को लाना है ना यहाँ पर, तो जब तीसरा डिजिट लाएंगे तो मीडिएटर का स्क्वायर करेंगे, तो मीडिएटर है आपका चार, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह, हासिल एक था सत्रह जोड़ दिए यहाँ पर। अब जो दोस्तों मीडिएटर का काम हो जाएगा तो ऊपर ऊपर गुना करा दीजिए, तीन दूना छः दूना बारह, सत्रह बारह कितना हो जाएगा उनतीस के नौ हासिल कितना दो। अब तीन डिजिट हो गया दोस्तों, चौथा डिजिट के लिए क्या करना होगा, नज़दीक का गुना नज़दीक से, दूर के गुना दूर से, तो चार तीन बारह, दो दूना चार बारह, चार सोलह दूना बत्तीस, दो जोड़ देंगे कितना होगा चौंतीस के चार हासिल तीन। अब दोस्तों चार डिजिट हो गया। अब यहाँ पर इसको क्रॉस करिए, क्रॉस कर दीजिएगा तो बचेगा कितना तीन डिजिट, और तीन डिजिट में आपको पता था मीडिएटर का स्क्वायर प्लस हासिल करते थे, तीन का स्क्वायर नौ, तीन कितना हो जाएगा बारह, फिर ऊपर ऊपर गुना करिए, चार दूना आठ दूना सोलह बारह कितना होगा अट्ठाईस के आठ हासिल दो। दोस्तों इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, फिर हो गया आपका दो डिजिट, और दो डिजिट में गुना करा दीजिए, दो तीन छः दूना बारह, दो जोड़ देंगे चौदह के चार हासिल कितना होगा एक, और इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, दो के स्क्वायर करेंगे चार और एक पाँच। तो दोस्तों ये फाइनली आपका क्या हो गया आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए और एग्जाम्पल करते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, जैसे तो हम क्वेश्चन लेते हैं, जैसे मैंने लिया तेईस बत्तीस, इसी को मेरे को करना है। तो अगर मैं दोस्तों इसको कर दूँ तो दो का स्क्वायर कर दूँ कितना होगा चार, फिर तीन दूना छः दूना बारह का दो हासिल कितना होगा एक, फिर क्या करना होगा दोस्तों, इसमें मीडिएटर लेकर के हासिल जोड़ देना है। तो मीडिएटर तीन है, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और एक हासिल जोड़ दीजिएगा कितना हो जाएगा दस, ठीक है। अब ये ऊपर ऊपर गुना कराइए मीडिएटर को छोड़ करके, तो तीन ती, तीन दूना छः दूना बारह, दस बाईस के दो हासिल कितना होगा दो, ठीक है। अब तीन डिजिट हो गया दोस्तों, अब आपको चौथा डिजिट पर जाना है तो उसके लिए क्या करना होता है, उसके लिए आपको करना होता है नज़दीक का गुना नज़दीक से, दूर के गुना दूर से, ठीक है। तो तीन तीन नौ, दो दूना चार, तो नौ चार जोड़ देंगे तेरह दूना छब्बीस, पावर जो होता है गुना होता है। देखिए तीन तीन नौ, दो दूना चार, तो नौ चार कितना होगा तेरह, तेरह में दो से गुना करेंगे तो कितना होगा छब्बीस, छब्बीस तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस के आठ हासिल कितना होगा दो। दोस्तों चार डिजिट हो गया, काट दीजिए यहाँ पर। अब बच गया आपका तीन डिजिट, और तीन डिजिट जैसे ही बचेगा मीडिएटर का स्क्वायर हासिल जोड़ दीजिए, तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और दो हासिल जोड़ दीजिए ग्यारह, फिर ऊपर ऊपर गुना करा दीजिए मीडिएटर को छोड़कर, दो तीन छः दूना बारह, बारह ग्यारह कितना होगा तेईस के तीन हासिल कितना होगा दोस्तों दो, इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, दो तीन छः दूना बारह, दो तीन छः, छः दूना बारह, दो चौदह के चार हासिल एक, दोस्तों इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, दो के स्क्वायर चार एक पाँच, तो दोस्तों फाइनली ये आपका कितना हो गया, इतना आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आइए दोस्तों एक और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैंने लिया तिरपन तिरपन चौवन, इसका अगर मेरे को वर्क करना है, ठीक है, तो वर्क करेंगे दोस्तों, तो आइए इसको देखा जाए कैसे होगा। जैसे चार है, चार के स्क्वायर करेंगे सोलह के छः हासिल कितना होगा एक, फिर क्या करना होगा पाँच चौका बीस दूना चालीस, एक इकतालीस के एक हासिल कितना होगा चार होगा दोस्तों। फिर मीडिएटर का स्क्वायर करके हासिल जोड़ दीजिए, तो मीडिएटर इसमें क्या है भाई, दोनों के बीच में क्या है पाँच है, तो पाँच का स्क्वायर करिए पच्चीस, चार जोड़ दीजिए उनतीस। अब जैसे ही मीडिएटर का काम हो गया तो मीडिएटर को छोड़कर जो बच रहा है उसको आगे लेके बढ़ेंगे, तो तीन चौका बारह दूना चौबीस, चौबीस उनतीस जोड़ दीजिए यहाँ पर दोस्तों, तो तिरपन हो जाएगा ना, तिरपन के तीन हासिल कितना हो गया पाँच हो गया। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जैसे अगर चौथा डिजिट पर अब हमको जाना है तो, तो चौथा डिजिट के लिए क्या करना होगा, नज़दीक का गुना नज़दीक से और दूर के गुना दूर से, तो पंचौ का बीस, पंती पंद्रह, बीस पंद्रह कितना पैंतीस, और जो पावर है उसमें गुना करा दीजिए तो पैंतीस दूना सत्तर और पाँच पचहत्तर के पाँच हासिल सात। दोस्तों अब चार डिजिट हो जाएगा तो इकाई का अंक यहाँ पर क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। अब बच गया कितना तीन डिजिट, और तीन डिजिट में आपको पता है कि मीडिएटर का स्क्वायर प्लस हासिल, तो तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और सात जोड़ देंगे कितना होगा सोलह। और जैसे मीडिएटर का काम जब दोस्तों हो जाएगा, ये मीडिएटर का काम जब हो गया तो ये ऊपर ऊपर गुना कराइए, तो पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस दूना पचास और सोलह जोड़ देंगे तो कितना होगा पचास, सोलह छाछठ के छः हासिल कितना हो गया दोस्तों छः, ठीक है। इधर लिखेंगे इधर काटेंगे, पाँच तीन पंद्रह दूना तीस, छः छत्तीस के छः हासिल तीन। दोस्तों इधर लिखेंगे और इधर काटेंगे, पाँच पाँच पच्चीस और तीन अट्ठाईस। तो दोस्तों ये आपका हो गया आंसर। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। तो आइए दोस्तों अब हम लोग cube करना सीखेंगे। तो जैसे किसी संख्या का घन करना, ये आपका हेडिंग दिख रहा होगा। तो आइए हम लेते हैं संख्या। जैसे मैंने लिया संख्या बयालीस का अगर मैं cube कर दूं तो दोस्तों क्या करना होगा, ठीक है, तो बयालीस का दोस्तों क्यूब कर दूँ तो यहाँ पर हो जाएगा, पहला बार में पहला डिजिट का cube करना होगा। पहला बार में पहला डिजिट का cube करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तो दो है, दो का cube करेंगे कितना होगा, आठ, तो यहाँ पर मैंने आठ लिखा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पहला के Square बाकी सब में गुना, पहला के Square बोले और बाकी सब में गुना बोले तो दोस्तों पहला के Square करिएगा दो है तो दो का Square करिएगा चार होगा, और बाकी जो बचा यानी बचा कौन, चार और तीन, यानी कि पावर में जो तीन है और यहाँ पर जो चार है उसको गुना कराइए, तो चार तीन बारह, और पहला का मैंने Square बोला था तो बारह चौका अड़तालीस के आठ कितना हो गया, चार होगा, ठीक है। अब दूसरा के Square बाकी समय गुना, तो दूसरा के Square करेंगे तो सोलह हो जाएगा। अब बाकी अब बचा कौन कौन, ये दो बचा और तीन बचा, तो दूसरा का Square यानी सोलह, अब बाकी समय गुना यानी दो तीन छः, तो सोलह छः का छियानवे, चार सौ होगा, तो सौ के जीरो हासिल दस, ठीक है, सौ लिखेंगे दोस्तों तो जीरो हो जाएगा, हासिल कितना होगा दस, तो यहाँ पर मैंने लिखा दस। अब चलिए, अब जैसे ही इधर मतलब cube के रूप में आ जाएगा, एक दो तीन cube के रूप में आ गया, तो इसको हम क्रॉस कर, कर दीजिए और बच गया चार, चार का cube करेंगे चौंसठ, दस कितना हो गया चौहत्तर, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों चौहत्तर जीरो अठासी। तो चलिए दोस्तों आगे करते हैं। जैसे मेरे को मान लीजिए कि पच्चीस का cube करना है, तो पच्चीस का cube करना है तो पहला बार में पहला डिजिट का cube करेंगे तो पाँच का cube करेंगे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का लिखेंगे पाँच, हासिल कितना बारह, ठीक है। अब क्या करना है, पहला के Square, पहला के Square, पहला डिजिट कितना है पाँच है, तो पाँच के Square, अब बाकी सब में गुना यानी दो तीन छः, तो इधर हो जाएगा कितना डेढ़ सौ, और दोस्तों बारह हासिल था तो कितना हो गया एक सौ बासठ, तो यहाँ पर दो हो जाएगा, हासिल कितना हो गया सोलह हो गया, ये मैंने रफ कर दिया, ठीक है। अब क्या करना है, दूसरा का Square, तो दूसरा इसमें क्या है दोस्तों दो है, तो दूसरा का Square करेंगे तो दो का Square, और बाकी सब में गुना बोले तो दोस्तों पाँच तीन पंद्रह, तो इधर हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह चौका साठ, और सोलह जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो गया छिहत्तर, छिहत्तर के छः हासिल कितना सात, और जैसे इधर तीन डिजिट होगा इसको क्रॉस कर दीजिए, ठीक है। और बचा दो का cube करेंगे कि कितना हो जाएगा आठ, और आठ सात पंद्रह, तो दोस्तों ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। चलिए और एक एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको क्लियर समझ में आएगा, इसको मिटा देते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों अगर मैंने चौबीस लिया, चौबीस का cube करना हम हमको सीखना है तो क्या करना होगा, पहला बार में पहला का cube करेंगे चौंसठ के चार हासिल छः, पहला के Square अब बाकी सब में गुना, पहला के Square बाकी सब में गुना बोले तो दो तीन छः, तो ये होगा चार के Square सोलह और छः छियानवे, और छियानवे में छः जोड़ देंगे तो दोस्तों एक सौ दो होगा, हासिल कितना होगा दस, ठीक है। अब दूसरा के Square, दूसरा के Square बोले तो दोस्तों चार, और बाकी सब में गुना दोस्तों तो यानी बारह, बारह चौका अड़तालीस और दस जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर दस हासिल था, अंठावन के आठ हासिल पाँच, जैसे तीन होगा इधर काट दीजिएगा, दो का cube करेंगे आठ और पाँच तेरह। देखिए बिल्कुल है, बिल्कुल आसान है दोस्तों, ठीक है, बिल्कुल आसान है। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं ताकि आपको क्लियर समझ में आ जाए, तो आइए लेते हैं। जैसे बत्तीस है, हमको बत्तीस का क्यू करना है तो पहला बार में पहला का क्यू करेंगे कितना होगा, आठ होगा। फिर क्या करना है दोस्तों, आइए बत्तीस का क्यू करते हैं। तो बत्तीस का करेंगे, दो का क्यू करेंगे कितना होगा, आठ होगा। पहला के Square करेंगे, पहला के Square यानी पहला का Square होगा, दो का Square हो जाएगा आपका। देखिए पहला का Square करेंगे कितना होगा, चार, और बाकी सब में गुना का मतलब तीन तीन नौ, तो हो जाएगा नौ चौका छत्तीस, छत्तीस के छः हासिल कितना होगा, तीन। अब दूसरा का Square, ये वाला दूसरा का Square यानी कि नौ, और बाकी सब में बोले तो दो तीन छः, तो चौवन, चौवन, ठीक है दोस्तों, चौवन और तीन जोड़ देंगे कितना होगा, संतावन के साथ हासिल कितना, पाँच, और तीन का क्यू कर देंगे दोस्तों सत्ताईस और पाँच कितना हो जाएगा, बत्तीस, यानी बत्तीस सात सौ अड़सठ। दोस्तों फाइनली आपका ये आंसर होगा। तो आइए दोस्तों अब हम लोग करेंगे सौ के आसपास की संख्या का वर्ग करना। तो आपको संख्या दिखाई दे रहा होगा, तो आइए हम दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे यहाँ पर 108 है, 108 का हमको वर्ग करना है, तो 100 से कितना ज़्यादा है, 100 से ये कितना ज़्यादा है, 8 ज़्यादा है। तो दोस्तों जितना अधिक रहेगा उसी का वर्ग करेंगे। 8 ज़्यादा था, 8 का वर्ग कर दीजिए, कितना हो गया, चौंसठ। अब क्या करना है, जितना ज़्यादा है उसमें और ज़्यादा कर दीजिए। तो दोस्तों 8 ज़्यादा था तो 8 और जोड़ दीजिए इसमें 108 में, 108 में 8 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 116। तो ये हो गया एक सौ सोलह चौंसठ। ठीक है, चलिए दूसरा करते हैं। ये है 112, तो ये 100 के आसपास की संख्या है दोस्तों, कितना ज़्यादा है, 12 ज़्यादा है, तो 12 ज़्यादा है तो 12 का Square करेंगे कितना हो जाएगा, 144। ठीक है, हासिल कितना हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। अब देखिए 12 था, 12 ज़्यादा था, 100 से 12 ज़्यादा था तो 12 और जोड़ दीजिए, तो 112 में 12 जोड़ेंगे 124, और हासिल एक हो जाएगा कितना, 125 चौवालीस। ये हो गया आपका आंसर। अब देखिए दोस्तों ये है आपका बानवे, और बानवे ये जो है ये भी 100 के आसपास संख्या है दोस्तों। तो 100 से कितना कम है, आठ कम है, कितना कम है, आठ। तो जितना कम रहेगा या जितना अधिक रहेगा उसी का वर्ग करेंगे। तो दोस्तों ये 100 से 8 कम है, इसलिए इसका 8 का वर्ग किए चौंसठ, और जितना कम है उतना और कम कर दीजिए। तो बानवे में से आठ कम, आठ कम कर देंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, चौरासी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये है आपका अंठानवे का वर्ग है, करना है इसको। तो दोस्तों ये कितना कम है सौ से, तो ये है दो कम है, तो दो कम है तो दो का Square करेंगे कितना होगा, चार। ठीक है दोस्तों, और आपको पता है कि सौ पर दो डिजिट होता है, तो दो डिजिट बनाने के लिए यहाँ पर शून्य चिपका देंगे। अब कितना कम था दोस्तों, दो कम था, तो दो और इसमें कम कर दीजिए, तो अंठानवे में से दो कम कर देंगे कितना हो जाएगा, छियानवे जीरो चार। देखिए कितना आसान है। अब इसको करेंगे तो पंद्रह का Square करेंगे दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस हासिल दो हो जाएगा। क्यों एक बार में दो डिजिट लिखेंगे दोस्तों, क्योंकि सौ पर दो शून्य होता है, इसलिए हमको एक बार में दो डिजिट लिखने का अधिकार है। तो पंद्रह के Square मैंने किया दो सौ पच्चीस हासिल दो, दोस्तों पंद्रह अधिक था पंद्रह और जोड़ दीजिए तो एक सौ पंद्रह में पंद्रह जोड़ेंगे एक सौ तीस, और दो जोड़ देंगे कितना होगा एक सौ बत्तीस, तो ये आपका हो गया एक सौ बत्तीस पच्चीस। ठीक है दोस्तों, आइए और करते हैं। ये अठासी है, सौ के आसपास की ये भी संख्या है, कितना कम है, बारह कम है, तो बारह कम है तो बारह का Square कर दीजिए एक सौ चौवालीस हासिल एक हो जाएगा। और बारह कम है तो इसमें बारह कम कर दीजिए, बारह और कम कर दीजिए दोस्तों, बारह कर देंगे तो आठ में से दो जाएगा छः और ये हो जाएगा, यहाँ पर कर दीजिए, बारह कर दीजिए, आठ में से दो जाएगा छः और आठ में छिहत्तर हो जाएगा। और छिहत्तर दोस्तों एक जोड़ देंगे हासिल तो कितना हो जाएगा, सतहत्तर चौवालीस। ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। ठीक है, मैंने क्या बोला कि जितना कम है उसका Square करिए तो एक सौ चौवालीस हासिल एक और अट्ठासी में से कितना कम था, बारह, तो बारह इसमें और कम कर दीजिए, अट्ठासी में से बारह कम कर दीजिए तो सतहत्तर छिहत्तर आ रहा था और एक हासिल हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, सतहत्तर चौवालीस। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो आइए दोस्तों, जब इकाई का अंक केवल पाँच हो तब क्या होगा। देखिए जब इकाई का अंक केवल पाँच हो तब क्या होगा, तो दोस्तों कुछ नहीं करना है, ये पाँच है तो पहले आपको क्या कर देना है, पच्चीस लिख लेना है। क्या करना है, पच्चीस लिख लेना है। यहाँ पर दोस्तों क्या करना है, पच्चीस लिख लेना है। यहाँ पर सब में क्या करना है, पच्चीस लिख देना है। सब में क्या कर देना है, पच्चीस लिख देना है। ठीक है, और उसके बाद दो है, इसमें एक बढ़ा दीजिए, दो में एक बढ़ाइए तीन, तीन में दो से गुना कराइए छः, तो यानी इसका आंसर आ गया छः सौ पच्चीस। अब देखिए दोस्तों ये है आपका चार, चार में एक बढ़ाइए पाँच, पाँच में चार से गुना कराइए बीस पच्चीस, ये आपका आंसर हो गया बीस पच्चीस। अब ये पंचानवे है दोस्तों, तो ये पच्चीस पहले लिख लेना है, ये नौ था, नौ में एक बढ़ाइए दस, दस में नौ से कराइए नब्बे पच्चीस, तो ये इतना हो गया। अब ये है दोस्तों ग्यारह, ग्यारह में एक बढ़ा दीजिए तो बारह, बारह में ग्यारह से कर देंगे तो एक सौ बत्तीस पच्चीस, इतना हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये तो मैंने पच्चीस लिखा, ये है इकतीस, और इकतीस में दोस्तों, इकतीस में अगर हम एक बढ़ाएंगे तो बत्तीस, और बत्तीस में दोस्तों इकतीस से गुना करा दीजिए यहाँ पर, तो ये हो जाएगा बत्तीस और बत्तीस तिया छियानवे, तो दो छः तीन नौ, फिर नौ, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा नौ सौ बानवे, इतना हो जाएगा। ठीक है, उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर है इक्यावन, इक्यावन में एक बढ़ा दीजिए तो बावन, इक्यावन में बावन से गुना करा दीजिए, इक्यावन दूना एक सौ दो और इक्यावन पाँच है पाँच, पाँच पाँच पच्चीस। ठीक है, तो ये हो जाएगा दो पाँच छः दो, छब्बीस बावन, छब्बीस बावन, तो ये आपका दोस्तों इतना आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ दोस्तों इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।